सिंहगढ़ किला, जिसे कोंढाणा किला के नाम से भी जाना जाता है, भारत के महाराष्ट्र में पुणे के पास स्थित एक पहाड़ी किला है। इसका एक लंबा और समृद्ध इतिहास है, जो बारहवीं शताब्दी का है और यह कई लड़ाइयों और घेराबंदी का स्थल रहा है। किला मूल रूप से बारहवीं शताब्दी में कोली जनजातियों द्वारा बनाया गया था और इसे कोंडाना के नाम से जाना जाता था। बाद में चौदहवीं सदी में बहमनन सल्तनत ने और फिर पंद्रहवीं सदी में दक्कन सल्तनत ने इस पर कब्जा कर लिया। सत्रहवीं शताब्दी में महान राजा शिवाजी महाराज के नेतृत्व में मराठा साम्राज्य ने सोलह में आदिल शाह सल्तनत से किले पर कब्जा कर लिया। शिवाजी ने अपनी जीत का जश्न मनाने के लिए किले का नाम सिंहगढ़ रखा, जिसका अर्थ है शेर का किला। किले ने मुगल साम्राज्य के खिलाफ मराठा साम्राज्य की रक्षा में एक रणनीतिक भूमिका निभाई। सोलह में औरंगज़ेब की कमान के तहत मुगलों ने मराठों से किले पर कब्जा कर लिया। हालाँकि 1670 में बहादुर मराठा योद्धा तानाजी मालुसरे के नेतृत्व में एक साहसी रात्रि छापे में मराठे ने किले पर पुनः कब्जा कर लिया। सिंहगढ़ की लड़ाई आज भी महाराष्ट्र में मराठा साहस और वीरता के प्रतीक के रूप में मनाई जाती है। अठारहवीं सदी में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने मराठों से किला छीन लिया। अंग्रेज़ों ने किला का उपयोग जेल और सैन्य अड्डे के रूप में किया था। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की आज़ादी के बाद किले पर भारतीय सेना का कब्जा हो गया। 1960 के दशक में किला जनता के लिए खोल दिया गया था और तब से यह एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल बन गया। किला एक पहाड़ी की चोटी पर बना है और खड़ी चट्टानों से घिरा हुआ है। किले में सात द्वार, कई बुर्ज और एक बड़ा अन्न भंडार है। किले के अंदर कई मंदिर और मस्जिद भी है। आज सिंहगढ़ किला एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल है। किला आसपास के क्षेत्र का अद्भुत दृश्य प्रस्तुत करता है और महाराष्ट्र के इतिहास के बारे में जानने के लिए एक शानदार जगह है। और भी ऐसे ही किले से जुड़ी जानकारी और किलों के बारे में जानने के लिए हमारे videos अवश्य।